ये देखिए मॉर्निंग का छः बज रहा है और आज मैं छः बजे से सात बजे तक मतलब कि साठ मिनट में पूरे घर की साफ सफाई करूंगी और साथ में मैं इडली और सांभर का नाश्ता भी बनाऊंगी। तो यही आज का मेरा चैलेंज है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और काम को शुरू करती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? तो उम्मीद कर दूंगी कि आप सब बहुत अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और सुखी रहिए। माता रानी सबका मंगल करे, सबका अच्छा करे। और आज है शुक्रवार, तो आज मैं ब्लॉग बना रही हूँ और रात की अभी दस बजे मैं एडिटिंग कर रही हूँ और आवाज़ दे रही हूँ। तो कल हो जाएगा शनिवार, शनिवार मतलब कि दो तारीख, और दो तारीख को है चैत का जो दुर्गा पूजा होता है ना वो। तो आप सबके ज़िंदगी में माँ भगवती नवरात्रा का पहला दिन रहेगा, तो सबके जीवन में माँ भगवती सब अच्छा अच्छा लेकर के आए और सब अच्छा हो, सुख से रहे, सब शांति से रहे, सब खुशियाँ सबके ज़िंदगी में बनी हुई रहे। बस यही आप लोगों के लिए मैं माता भगवती से कामना करती हूँ। तो चलिए, अभी मॉर्निंग का हो गया है, छः बज रहा है और आज मैं साठ मिनट में ही घर का जो भी काम है, जो क्लीनिंग का है या फिर नाश्ता बनाने का है, वो बस साठ मिनट में ही सारा काम को निपटा रही हूँ। और पहले मैं यहाँ पे कुछ काम करके फिर किचन का कुछ काम करके, तो इसी तरह से मैं दोनों जगह को कैसे मैनेज करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर कर रही हूँ। तो बस यहाँ पे जो डस्टिंग करना था वो डस्टिंग कर ली और एक दो जाले दिख गए। और कल से क्या है ना कि नवरात्रा जब शुरू हो जाता है ना तो फिर जाला उला को नहीं हटाया जाता है, तो बस इसलिए मैं थोड़ा सा जाला उला जो दिख गया तो इस रूम का जाला उला हटा दी और फिर किचन में जा कर के कुछ काम निपटा करके फिर इस रूम में आ जाऊँगी, क्योंकि हस्बैंड इसी रूम में बैठ करके अपने तैयारी करेंगे। और सुबह में अभी छः बज रहा है तो चाय पी चुकी हूँ और हस्बैंड भी दूध के लिए चले गए हैं, अभी तो दूध के लिए ही चले गए हैं, अभी तो है नहीं घर में, तो आएंगे तो इसी रूम में बैठेंगे, पंखा उनका चला दूंगी। और गर्मी जो है ना बहुत ज़ोरों की गर्मी हो रखी है अभी, तो मन तो नहीं करता है काम करने का, पर क्या होता है ना कि सुबह सुबह अगर कोई काम कर लेना तो ठीक लगता है, अच्छा लगता है कि चलो ठंडा ठंडा मौसम है तो अभी काम हो जाता है। फिर जैसे ही नौ दस बजता है ना तो मन नहीं करता है कोई भी काम करने का। आंगन में मैं झाड़ू लगा चुकी हूँ और पानी से जैसे धोती हूँ वो सब धो ली। और पूरा अगर वीडियो मैं दिखाने लगती पूरे घर की साफ़ सफाई का ना, तो कम से कम बीस पच्चीस मिनट का वीडियो बन जाता और आप लोग देखते नहीं, आप लोग भी बोर होते कि हाँ क्या बीस मिनट का वीडियो कोई देखता है क्या, है ना। तो इसलिए उस सबको मैं काट काट कर छोटा छोटा क्लिप यहाँ पे दस मिनट से थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था, तो बस यहाँ पे अब क्या मैं कर रही हूँ कि डस्टिंग करके अब झाड़ू लगा ले रही हूँ। और जिस समय चाय पी रही थी ना, तो चाय पी करके और क्या की ना कि जो सांभर में सब्जी पड़ेगा ना, बस उसको फ्रिज से निकाल करके धो करके और डाला जो होता है ना उस पर मैं मतलब कि जाली वाला जो डाला रहता है उसमें मैं रख दी सूखने के लिए।
तो वो भी सूख जाएगा। तो क्या होता है ना कि सब्जी उस समय काटते समय जैसे भिंडी उंडी पड़ता है तो सब अगर भींगा हुआ रहे तो थोड़ा सा चिटचिटापन आ जाता है ना, तो इसलिए मैं धो करके उसको भी रख दी। और दाल उल मैं अभी नहीं धो करके रखी हूँ, तो यहाँ पे मैं झाड़ू लगा करके, और देखिए मिठाई क्या कर रही है, मतलब इसको पैर से जो भी कीजिए पैर से घसकाते रहिए, पर ये जो है ना सो यहाँ से हटने वाली नहीं है। तो बस वहाँ पे भाई उस रूम का झाड़ू लगा करके साफ़ करके और आ गई हूँ किचन में। और चना दाल मैं क्या की ना कि धो करके रख दी चटनी के लिए, और साथ में जो रहर दाल जो सांभर में डालूंगी ना तो उसको भी मैं धो करके रख ली। और यहाँ पे जो भी सब्जी मैं धो करके छील करके जैसे प्याज व्याज रखी थी तो ये सबको मैं काट ले रही हूँ। और सांभर में मैं डाल रही हूँ क्या, कुंदरी था, उसके बाद में सहजन था, गाजर, हरी मिर्च, प्याज, कद्दू और भिंडी, बस यही था मेरे पास, तो मैं यही सब डाल दी। और क्या करूँगी ना कि साथ साथ ये सब्जी काट करके और सांभर को मैं चढ़ा दूँगी, जैसे कि दाल में सब्जी डाल करके नमक हल्दी डाल करके और उसको कुकर को बंद करके मैं उधर चढ़ा दे रही हूँ। और उसके बाद में यहाँ पे मैं इडली के लिए सूजी का इडली बनाऊँगी, रवा इडली। तो इसके लिए मैं सूजी को ले ली, मोटा वाला सूजी है, कोई भी सूजी का बना सकते हैं। और मेरा क्या होता है ना, चावल वाला जितना सॉफ्ट इडली तैयार नहीं होता है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये तड़का वाला जो सूजी का इडली होता है वो सॉफ्ट तैयार होता है। और हस्बैंड को बहुत पसंद, साउथ का जो भी मतलब डिश है ना वो हस्बैंड को बहुत पसंद। तो बहुत सारा डिश तो मुझे आता भी नहीं है बनाने, और बहुत सारा मैं बनाकर उनको खिलाती हूँ, उनको बहुत अच्छा लगता है। तो बस वहाँ पे मैं उसको सूजी को फूलने के लिए छोड़ दी और यहाँ पे आ गई अभी इस रूम में। इस रूम में भी एक दो जाला दिख गया है और सोफ़ा के पीछे देखी ना कि बहुत सारा जाला लगा हुआ है, बहुत सारा मतलब कि एक दो जाला था ही, क्योंकि रोज़ रोज़ क्या होता है ना कि सोफ़ा को हटा करके तो उसको साफ़ नहीं करती हूँ ना, तो इसलिए वहाँ पे एक दो रह ही जाता है। तो बस यहाँ पे सोफ़ा को भी हटा करके, और ख़ास करके ना खिड़की का जो ये वाला अभी बंद रह मतलब कि बंद रहता है, अभी गर्मी के दिन में क्या हो रहा है ना कि बाहर का धूल डस्ट जो भी है वो सब आते रहता है, तो यहाँ पे मैं खिड़की को बंद रखती हूँ। तो वो बंद रहने के कारण ना एक दो जाला मुझे दिख गया। और भगवान जाने इस घर में दीमक और ये जो होता है ना जाला, जो मकड़ी होता है उसको कहाँ से इतना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अब क्या कर ले रही हूँ कि सोफ़ा को हटा करके और मैं झाड़ू लगा ले रही हूँ और जाला साफ़ कर ले रही हूँ। और एक हाथ में मैं झाड़ू पकड़ी हूँ, तो बस एक हाथ से ही सोफ़ा का जो कवर उवर है या फिर कुशन है वो सबको मैं ठीक कर ले रही हूँ, क्योंकि एक एक हाथ में मेरा झाड़ू है तो इसलिए मैं वो हाथ से नहीं छुई। तो बस यहाँ पे हाँ, घड़ी के पीछे मैं तो देखी नहीं थी, तो घड़ी को उतार करके जब देखी तो घड़ी के पीछे भी बहुत सारा जाला लगा हुआ था, पूरा बच्चा दिए हुए था। अब बाहर तो जाला था नहीं, इसलिए मैं ध्यान नहीं दी, पर क्या पता कि घड़ी के अंदर में जहाँ पे बैटरी उटरी लगा हुआ रहता है ना, वहाँ पे बहुत सारा जाला लगा हुआ था, छोटा छोटा जाला, मतलब कि छोटा छोटा मकड़ी जो है ना वहाँ पे जाला लगाए हुए था और अंडा बच्चा दिए हुए था। तो उसको भी उतार के मैं साफ़ कर ली और साथ में यहाँ पे इस रूम में भी डस्टिंग का काम कर ले रही हूँ। तो और जो आंगन का काम था वो कर ली और सब रूम में जो भी डस्टिंग का काम था वो सब डस्टिंग का काम मैं कर ली। और अब यहाँ पे मैं चना दाल को भून रही हूँ चटनी के लिए, तो उधर का काम कुछ कर ली और यहाँ पे फिर किचन में आ गई हूँ। यहाँ पे सांभर भी तैयार हो गया है तो पानी दे दी, थोड़ा सा इमली का जो पानी पड़ता है वो डाल दी और सांभर मसाला दो चम्मच के करीब डाल दी। तो सांभर मसाला यहाँ पे मैं गोल्डी वाला दे रही हूँ, तो उतना अच्छा मतलब कि गोल्डी का जो सांभर मसाला होता है ना उतना अच्छा नहीं होता है, वो सनराइज़ का जो होता है ना वो वाला बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो वो मिला ही नहीं मार्केट में, तो फिर भी ठीक है जो मिला है कि नहीं, टेस्ट अच्छा आया था, बहुत अच्छा टेस्ट आया था सांभर का। तो उधर सांभर का मैं उबल गया तो कैसरोल में डाल दी, क्योंकि एल्युमिनियम का कुकर है तो वो उसमें जैसे कि इमली का पानी है तो उसमें नहीं रखना चाहिए, तो बस उसमें डाल दी और यहाँ पे उसका छौंक लगा ले रही हूँ। वही सरसों, करी पत्ता और मिर्चा, बस इसी का मैं सांभर का छौंक लगा दे रही हूँ। और खाने में बहुत ही यम्मी वाली सांभर हुई थी, तो ये कलर भी मैं आप लोगों को दिखा दे रही हूँ, है ना यम्मी वाली। <laughs> तो बस हो गया। यहाँ पे मैं सांभर रख ली और चटनी के लिए चना, लहसुन और सूखी मिर्च ये तीनों को भून ली, थोड़ा सा मैं दही डाल दी और यहाँ पे मैं गरी काट के डाल रही हूँ, मेरे पास नारियल तो था नहीं और नारियल पाउडर है तो हस्बैंड को पसंद नहीं, तो बस गरी काट करके बनाई, इसी में टेस्ट अच्छा आता है चटनी का। देखिएगा ट्राई करके, अगर नारियल ना हो ना तो गरी भी डाल करके बना सकते हैं। तो बस यहाँ पे वो चटनी के लिए मैं थोड़ा सा करी पत्ता और मिर्च डाल करके फ्राई कर ली, तो उसके लिए भी निकाली। और यहाँ पे मैं तड़का के लिए जो सूजी की थी ना, भून के रखी थी ना दाल, वो मैं भूल गई। यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाल दी और हाफ चम्मच मतलब कि नमक स्वाद के अनुसार, और चुटकी भर मैं डाली खाने वाला मीठा सोडा। बस उधर पानी भी तैयार था, मतलब गर्म था, तो इडली स्टैंड में जो मुझे इडली डालना था वो डाल दी और भूल गई उसमें मैं तड़का लगाना। तो ऊपर से मैं क्या की ना कि इडली के ऊपर से तड़का डाल दी थी, अच्छा लग रहा था टेस्ट। आप उसमें क्या है ना कि मिक्स करके तड़का को बनाएं या फिर ऊपर से डाल दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है और देखने में तो और भी सुंदर लगता है। तो बस वहाँ पे मैं इडली चढ़ा करके और मौका मिल गया कि जब तक इडली तैयार होगा तब तक यहाँ पे मैं अब पोछा का काम कर लेती हूँ। तो बस यहाँ पे मैं पोछा लगा रही हूँ और देखिए जहाँ पे पोछा लगा रही हूँ वहाँ पे मिठाई बैठ करके पोछा पकड़ रही है। बस इसका यही काम है, जिस घर में जाऊँगी उसी घर में जा कर के ये पोछा ओछा पकड़ने लगेगी। तो पहले उस रूम में लगाई, फिर किचन में लगाई और उसके बाद में हॉल में लगा करके ये आगे वाला रूम में लगा करके, और उस रूम में अभी हस्बैंड बैठे हुए तो पंखा चला दी, उनसे बातें करते हुए उस रूम में भी पोछा लगा ली। बस पोछा लगा करके और अब देखिए किचन में जब इडली सांभर या कोई भी नाश्ता बनता है ना तो देखिए कैसा किचन का हाल हो जाता है। तो बस अब आ गई हूँ किचन में, अब किचन की बारी है तो इसको भी मैं समेट ले रही हूँ और कुछ बर्तन जो निकला है अभी उसको मैं हाथ के हाथ धो लूँगी ताकि मेरा ये काम भी ख़त्म हो जाए, किचन का काम मतलब कि ख़त्म हो जाए। वैसे तो सुबह में जो दो चार बर्तन था सो उसको धो करके आप देख सकते हैं नीचे जाला में मैं रखी हुई हूँ, डाला में।
तो मतलब बर्तन स्टैंड में तो डाला जाला यही सब मैं बोल देती हूँ। तो चलिए यहाँ पे अभी एक काकी ना कि मिक्सर ग्राइंडर में भी अगर मैं कभी भी मसाला पीसती हूँ या चटनी पीसती हूँ या कोई भी चीज़ पीसती हूँ ना, तो बस तुरंत हाथ के हाथ मैं इसको मिक्सी ग्राइंडर को जो है सो उसको मैं साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ पे मैं बर्तन तैयार धो ले रही हूँ और चटनी भी मैं तैयार कर चुकी हूँ। छौंक उक जो लगाना रहता है चटनी में वो भी मैं लगा चुकी हूँ। और जब तक बर्तन धोई तब तक इडली भी तैयार हो गया था, तो उसको तो मैं पोछा लगा रही थी उसी समय जैसे इसे तैयार हो गया था तो उसका मैं गैस को ऑफ कर दी थी। ये ठंडा हो गया तो दिखा दे रहे हैं, देखिए कितना यम्मी वाला सॉफ्ट सॉफ्ट इडली तैयार हुआ है। तो बस यहाँ पे इडली मैं निकाल ली और अभी मैं हस्बैंड के लिए नाश्ता निकाल करके लेकर के जा रही हूँ। हस्बैंड को नाश्ता दे देती हूँ और आप लोगों को टाइम भी दिखा दूँगी कि कितना टाइम में मतलब कि ये सब काम मेरा कंप्लीट हो गया। जैसे कि साफ़ सफाई भी कर ली और ये देखिए आज का यही रहा नाश्ता। और ये देखिए अभी हो गया है 7 बज गया है, बस 60 मिनट में अभी 1-2 सेकंड बाकी ही है 7 बजने में। तो बस यहाँ पे हस्बैंड को मैं नाश्ता दे दी और यही रहा मेरा आज साफ़ सफाई और नाश्ता का ब्लॉग। उम्मीद करूँगी कि अच्छा लगे आप लोगों को ब्लॉग। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। माता रानी सबका रक्षा करे, सबका मंगल करे।